नमस्कार तो सोसल मीडिया पर कुछ ऐसे पेज हैं जो कि खुद को बीजेपी के मेंबर बताकर एक ट्रोल पेज बना रखा है जिन्होंने जो कि राहुन गांदी कुछ भी बोलते हैं बस उसका एक एडिटेड वीडियो बना दो और सोसल मीडिया पर डाल दो मीम बन जाएगा यही सोच मानसिक्ता रखने वाले लोग होते हैं अभी हम लोग बात करेंगे आप देख सकते हैं एक संदीप्रा को नाम का एक सोसल मीडिया पर यह कि यह यूजर है कि जैपी का खुद को मैम पर बताते हैं इन्होंने राहुन गांदी के एक वीडियो शेयर करी जिसमें रा एडिटीड वीडियो है मुहमद जुबेर ने खुद से शेयर करते हैं बताया कि यह वीडियो कुछ पेजिस द्वारा बदे फैलाया जा रहा है यह एक दम फरजी वीडियो है अस तक ने भी खुद से एक पोस्ट डाला जिसमें उसने बताया कि जो यह एक राहुल गांदी का वीडियो पचास और पंदा जोड़कर तीयक्तर बताया जा रहा है एक दम फरजी वीडियो है जो कि सोचल मेडिया पर फैलाया जा रहा है अब दरसल में बताता हूं कि राहुल गांदी उससे में क्या कह रहे थे जो कि इन्होंने एडिट करके एक ही वीडियो बना दिया अब राहुल गांधी एक पत्रकार से सवाल पूछता है, सवाल में पत्रकार चुप हो जाता है, जिसके बाद राहुल गांधी बदाता है, लगबख 50-55% जो है पिछड़े वर्क के लोग है, इस तरीके से बाचीश चली होती है, अब राहुल गांधी जी का यहां से 50-55% का उस सब्द है, उसमें से 50% यहां से एड़ेट कर लिया गया और दूसरी जगह से 15% का एड़ कर लिया गया और दोनों को जोड़ बता करके, 73 बता कर यह भी एक तरीके से एड़ करके, यह पूरा एक एड़ेटिट वीडियो बना दी गया और जो की देखने में एकदम रियल दिख रहा है, नए नए फोटो सॉप सिस्टम साउंड शेंज करने के तरीके आ चुके हैं, तो इस तरह की एड़ेटिव वीडियो आसानी से बनाई जा सकती है, हाला कि इस तरह की वीडियो फटजी वीडियो फैलाने के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, अपनी रहे मार सब्सक्राइब करें, और वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए,